Hello everyone, this is Kapil Kadian. Welcome back to our YouTube channel Kapil Classes. तो आज हम बात करेंगे chapter third fibre to fabric की। Fibre क्या होता है और fibre से fabric को कैसे रेडी किया जाता है, तो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन करेंगे अपनी इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और जो भी नए फ्रेंड्स मेरे साथ फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि clothes are one of our basic needs, कि क्लोथ हमारी बॉडी के लिए बहुत ही रिक्वायरमेंट है, हमारी एक बेसिक नीड्स है कि we wear a clothes mainly to protect our body from heat, cold and rain. तो देखिए बच्चों, इस केस में क्या बताया गया है कि, कि we wear cloth, हम क्लोथ क्यों डालते हैं, क्यों पहनते हैं, मेनली जो प्रोटेक्ट करते हैं हमारी बॉडी को किससे, हीट से, कोल्ड से एंड रेन से। कि we wear different type of a clothes, हम क्या डालते हैं बच्चों, डिफरेंट टाइप ऑफ क्लोथ्स डालते हैं अकॉर्डिंग to the climates की यदि बात करें, सीजन्स की बात करें कि अकॉर्डिंग to the climate, उसके बाद occupations, culture, traditionals and daily needs. तो देखिए ध्यान से कि क्लाइमेट के अकॉर्डिंग हम क्लॉथ्स डालते हैं, ऑक्यूपेशंस के अकॉर्डिंग हम क्लॉथ्स डालते हैं, कल्चर्स के अकॉर्डिंग क्लॉथ्स डालते हैं, ट्रेडिशन जो हमारे रीति रिवाज है उनके अकॉर्डिंग हम क्लॉथ्स डालते हैं और हमारी डेली नीड्स के लिए हम अपने बॉडी को क्लॉथ्स के साथ पहनते हैं। अब the clothes that we wear daily and two towels, two curtains, bed sheet, blanket, table cloth etcetera. तो ये हमारी डेली लाइफ के लिए क्लोथ्स यूज़ होते हैं, ठीक है ना, कि are made from a different type of a fabric. तो ये किसके बने होते हैं बच्चों, डिफरेंट टाइप ऑफ fabric के बने होते हैं। अब बेसिकली जो fabric होती है कि fabric is a commonly called is a cloth. अब fabric को क्या ही क्या कहा जाता है बच्चों, क्लोथ कहा जाता है कि वो एक प्रकार के धागे होते हैं fabric, जिसकी यदि हम बात करते हैं छोटे छोटे fibre से बनकर ही क्या बनती है, fabric बनती है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ fibre क्या होती है, उसके टाइप्स क्या होते हैं। बेसिकली fibre हमारे पास टू टाइप्स की होती है, एक नेचुरल fibre होती है, एक synthetic fibre होती है। उसके बाद यदि थर्ड की बात करें तो एक मिक्स fibre भी होती है। कि fibre एंड their types कौन कौन से होंगे, कि fabric are made from a fibres. जो fabric है बेसिकली वो किसकी बनी होती है बच्चों, फाइबर्स की बनी होती है। अब fibres are a long strong and flexible thread like material, एक छोटे छोटे धागों के रूप में एक लंबी, एक स्ट्रॉन्ग और ये काफ़ी मजबूत होती है, फ्लेक्सिबल होती है बच्चों fibre. उसी से क्या बनती है, एक fabric बनती है, ठीक है ना। अब आपको पता लग गया fibre क्या होती है। Fibre बच्चों धागे बोलते हैं, जिसको धागे होते हैं, उन धागों से क्या बनाई जाती है, आगे ब्लैंकेट शीट्स बनाई जाती है, क्लोथ्स बनाए जाते हैं, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, fabric बोलते हैं। अब उसके बाद कि there are three type of a fibres, तीन टाइप की फाइबर्स होती है बच्चों। First is a natural fibre, second is a synthetic fibre and third is a mix fibre. अब जो नेचुरल नाम से ही पता लग रहा है, जो नेचर से आती है उसको हम क्या बोलेंगे, नेचुरल fibre कह देंगे। कि fibre natural fibre जो नेचर से आती है, एग्जाम्पल के तौर पर प्लांट fibre, जहाँ कॉटन कह सकते हैं, जूट कह सकते हैं। एनिमल fibre को बच्चों आप क्या बोल सकते हो, वूल सिल्क्स के माध्यम से आती है। उसके बाद सेकंड fibre हमारे पास है synthetic fibre. सिंथेटिक जो मैन मेड है, लेबोरेटरी के अंदर प्रिपेयर की जाती है।
एग्जाम्पल के तौर पर नाइलॉन कह सकते हैं आप, पॉलिस्टर कह सकते हैं। मिक्स fibre कौन सी है बच्चों आपकी? टेरी सिल्क या टेरी वूल, ये मिक्स fibre है। तो तीन टाइप की आपकी fibre है वो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नेचुरल fibre के बारे में कि the fibre that are obtained from a plants, कहाँ से ऑब्टेंड होती है बच्चों? ये प्लांट से ऑब्टेंड होती है या फिर एनिमल से ऑब्टेंड होती है, is called is a natural fibre. उसको हम क्या कहेंगे? नेचुरल fibre कह देंगे। फॉर एग्जाम्पल, अब इसके अंदर एग्जाम्पल आप किसका ले सकते हो? कॉटन का, जूट का, कोयर, हैम्प, फ्लैक्स, ये और ये सब एग्जाम्पल्स हैं। ये बेसिकली प्लांट्स के हैं बच्चों, ठीक है ना। इन ये प्लांट्स के नाम है, कॉटन हो गया, जूट हो गया, कोयर हो गया, हैम्प्स हो गया और आपके फ्लैक्स हो गए। कि fibre obtained from the plants, wool and silk fibre are obtained from animals. तो वूल और सिल्क कहाँ से मिलती है बच्चों? एनिमल्स के माध्यम से। कि wool is obtained from the fleece of a sheep और गोट। फ्लीस का मतलब क्या होता है भाई? जो सीप के छोटे छोटे बाल होते हैं, ठीक है, उसकी बॉडी से जो बच्चों में निकलती है उसको हम क्या बोलते हैं? फ्लीसेस बोलते हैं, या गोट से। कि it is also obtained from the hair of rabbit, ये रैबिट के हेयर से भी निकाले जाते हैं, याक्स हो गया, ऐसे कैमल हो गया, तो वहाँ से भी निकलती है, उसको हम क्या बोलते हैं? बेसिकली वूल कहते हैं, ठीक है ना। कि silk fibre is drawn from the cocoon of the silk worm. जो सिल्क fibre है बच्चों वो कहाँ से आती है भाई? वो सिल्क वॉर्म के माध्यम से, ये छोटे छोटे की मतलब एक कीट के टाइप में होते हैं, तो वहाँ से निकलती है। कि the fibre made from is a natural fibre is called is a natural fabric. जो fabric नेचर fibre के माध्यम से बनाई जाती है उसको हम क्या बोलेंगे? नेचुरल fabric कह देंगे, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो कॉटन fibre, ये कॉटन fibre आपको छोटे छोटे धागों के रूप में दिखाई दे रहा है बच्चों इस डायग्राम में। अब इनसे क्या बनी, यहाँ पर ये वूल बन के रेडी हो गई, ठीक है ना। इसको हम क्या बोलेंगे? सम नेचुरल fibre कह देंगे। अब इस केस में देखिए यार कि इसके एडवांटेज क्या होते हैं, इसके डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं। किसकी बात कर रहे हैं बच्चों यहाँ पर हम? नेचुरल fibre के बारे में। कि these fabric absorb a more heat and sweat. ये किसको एब्जॉर्ब करती है बच्चों? हीट को एब्जॉर्ब कर लेती है, स्वेट को एब्जॉर्ब कर लेती है। जैसे हम क्या है कि समर सीजन में कॉटन क्लोथ्स डालना पसंद करते हैं, क्यों? क्योंकि वो स्वेट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है ना। सेकेंडली कि they allow the air to pass through them, ये इनके अंदर से एयर पास हो जाती है। And the third point, they are a biodegradable and do not effect of environment. और ये बच्चों क्या है? बायोडिग्रेडेबल, इसको हम द्वारा यूटिलाइज कर सकते हैं, ये हमारे इन्वायरमेंट को इफेक्ट नहीं करती। तो ये इसके एडवांटेजेस हो गए, तो ये आपने अच्छी तरह से लर्न करने हैं। अब हम बात करेंगे इसके डिसएडवांटेज की, कि डिसएडवांटेज क्या है कि they do not retain their crease for a long. तो मतलब इसकी जो क्रीज बनती है बच्चों वो लंबे समय के लिए नहीं बन पाती, क्योंकि जो कॉटन होता है बेसिकली वो कुछ समय के लिए ही होता है। एंड सेकेंड पॉइंट कि they May shrink and ordinary washing. अब ये देखो इस केस में क्या है, मे श्रिंक और ऑर्डनरी वॉशिंग, इनके लिए मतलब एक ऑर्डनरी वॉशिंग चाहिए स्पेशली, ठीक है ना। And third point, they can easily attack by a moth and moulds. इसमें क्या हो जाता है बच्चों, बेसिकली जो मोथ और माउल्ड्स होते हैं वो जल्दी इसके अंदर अटैक कर लेते हैं। And fourth point, they do not dry rapidly, इनको सुखाया जल्दी नहीं जा सकता। And fifth point, naturally silk is very expensive, ये काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं। And quite and not quite affordable, इनको हम अफोर्ड नहीं कर सकते, ये काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं बेसिकली। क्लियर हो गया ये कॉन्सेप्ट। उसके बाद बच्चों हम बात कर रहे हैं ह्यूमन मेड और synthetic fibre की, कि synthetic fibre क्या होती है, कि the fibre that made by humans, ये ह्यूमंस के द्वारा तैयार की जाती है फ्रॉम ए डिफरेंट केमिकल्स के माध्यम से, ठीक है ना। केमिकल्स क्या होते हैं बेटा, जो रसायन होते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, कि in the industries are called as a man made, ये ह्यूमन मेड होंगे या मैन मेड होंगे या synthetic fibre बोल देंगे। तो सिंपल डेफिनेशन आप क्या राइट डाउन करोगे कि the fibre that are made by humans from a different chemical in the industries is called as a human made और synthetic fibre. अब यहाँ पर आप इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं कि some of the common synthetic fibre are कौन सी है बच्चों, नाइलॉन, पॉलिस्टर एंड एक्रेलिक, ये सारी synthetic fibre में आती हैं। कि the synthetic fibre are mostly obtain from the petroleum, ये कहाँ से ऑब्टेन की जाती है बच्चों, पेट्रोलियम के माध्यम से ऑब्टेन की जाती हैं। अब यहाँ पर फिगर में देख सकते हैं आप कि nylon cloth is made from a synthetic fibre, कि नाइलॉन के जो क्लॉथ हैं बेसिकली ये किसके माध्यम से तैयार किए जाते हैं, synthetic fibre के माध्यम से तैयार किए जाते हैं। कि the fabric made from is a synthetic fibre, कि जो fabric बेसिकली बेटो synthetic fibre के माध्यम से बनाई जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, synthetic fabric कहते हैं। सिंपल बात है कि the fabric made from is a synthetic fibre is called is a synthetic fabric. Advantages क्या होती हैं इसके, इसके डिसएडवांटेज भी करेंगे, एडवांटेज भी करेंगे। तो सबसे पहले एडवांटेज देखिए बच्चों इसके कि synthetic clothes are more durable and easy to maintain, मतलब क्या होते हैं बच्चों, ये मोर ड्यूरेबल होते हैं और इनको ईजिली मेंटेन कर सकते हैं। Second point, they do not absorb much water, ये एब्जॉर्ब नहीं करते किसको भाई, वाटर को, ये ड्राई जल्दी हो जाते हैं, रिंकल्ड फ्री होते हैं, इन पे आयरन्स की जरूरत नहीं होती। एंड थर्ड पॉइंट कि synthetic cloth are not attack by moth and moulds, इनके अंदर बच्चों मोथ और माउल्ड्स का कोई भी अटैक नहीं हो पाता। तो क्लियर हो गया, ये, ये थी इसके एडवांटेजेस। यदि हम बात करते हैं डिसएडवांटेज ऑफ synthetic fabric कि क्या होंगे, अब इस केस में they do not allow the air to pass through them, इनके अंदर एयर पास नहीं हो सकती बच्चों, ठीक है ना। ये सिंथेटिक है कि hence are not good for summer, तो ये समर के अंदर गुड नहीं है, क्योंकि समर के अंदर क्या होती है, हीट ज़्यादा होती है, तो बेसिकली इनके अंदर आपको हीट ज़्यादा बेसिकली फील होगी। सेकेंड पॉइंट कि do they do not absorb sweat, ये एब्जॉर्ब भी नहीं कर पाते किसको बच्चों, स्वेट को। स्वेट को कौन एब्जॉर्ब करता है, ओनली कॉटन क्लोथ्स करते हैं। दे ईजिली कैच फायर, ये फायर को जल्दी कैच कर लेते हैं। और दे आर नॉन बायोडिग्रेडेबल, और ये क्या होते हैं बच्चों, नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, इनको हम द्वारा यूटिलाइज नहीं कर सकते। तो क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट ये। अब यहाँ पर देखिए बच्चों, डू यू नो कॉन्सेप्ट में कि chemical use in a manufacturing of synthetic fibres find their way in a water bodies pollute them. तो बेसिकली क्या है देखो बच्चों, सिंथेटिक जो fabric है उसको जब आप रेडी करते हो तो वो हमारे वाटर को, हमारे इन्वायरमेंट को भी पोल्यूट करती है, वो हमारे इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी हार्मफुल है, ठीक है ना, क्योंकि इसको केमिकल के माध्यम से इसको प्रिपेयर किया जाता है। थर्ड है हमारे पास बच्चों, मिक्स fibre क्या होती है कि the fibres made by a blending natural fibre with a synthetic fibre to obtain a superior and useful fibre is called is a mix fibre. तो देखो इस केस में क्या है बच्चों कि ये वो fibre है जो बेसिकली मेड बनाई जाती है किसके माध्यम से, blending natural fibre with synthetic fibre to obtain, मतलब natural fibre से ऑब्टेन करके उसको ब्लेंड करके अच्छी तरह से प्रिपेयर करके सिंथेटिक fibre को ऑब्टेन करना एक सुपीरियर, मतलब एक अच्छे तरीके से यूजफुल fibre, उसको हम क्या बोलते हैं, मिक्स fibre बोलते हैं। इसके अंदर एग्जाम्पल देख लीजिए, टेरीकोट, टेरीकोट आता है एग्जाम्पल इसके अंदर। अब ये टेरी सिल्क है सारे आपने देखे होंगे, and after that is a terry wools. ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं बच्चों, मिक्स fibre के हैं। अब इसके अंदर देखिए कि जो टेरीकोट होता है उसमें क्या क्या होता है बच्चों, टेरिलीन प्लस कॉटन होता है। टेरी सिल्क के अंदर टेरिलीन प्लस सिल्क होता है, क्योंकि इसके अंदर सिंथेटिक प्लस natural fibre दोनों को मिक्सअप किया जाता है। एंड टेरी वूल्स के अंदर टेरिलीन प्लस वूल होगा। This is the example of a सब मिक्स fibre. ये सारे किसके एग्जाम्पल है बच्चों, मिक्स fibre के। तो क्लियर हो गया ये। अब हम बात करेंगे यहाँ पर कॉटन क्या होता है कि cotton is the soft fibre कि that grow around the seeds of a cotton plant. जो कॉटन होता है बच्चों एक सॉफ्ट fibre होता है, दैट ग्रो, इसको ग्रो करते हैं around the seeds of a cotton plants के माध्यम से। अब cotton plant is usually grown at a place having a black soil. कहाँ पर इसको प्रिपेयर किया जाता है बच्चों, जहाँ पर मिट्टी कौन सी होती है, ब्लैक। एंड क्या होता है वहाँ पर, वार्म क्लाइमेट, मतलब गर्मी ज़्यादा होती होगी। कि in our country cotton is cultivated in Maharashtra. तो कॉटन कहाँ पर कल्टीवेटेड होता है बच्चों, कहाँ पर उसको पैदा किया जाता है, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश के अंदर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु एंड कर्नाटका के अंदर कॉटन सबसे ज़्यादा क्या किया जाता है बच्चों, कल्टीवेटेड किया जाता है, तैयार किया जाता है। कि cotton plants need a temperature of, कितना टेम्परेचर चाहिए इसको प्रिपरेशन के लिए बच्चों, 25 degree Celsius and rainfall about, rainfall कितना चाहिए इसके लिए, 60 centimetre to 100 centimetre for their growth के लिए। कि the cotton plant is a bushy and about 1 to 2 metre in length. मतलब क्या होता है बच्चों, ये एक मतलब टहनी के टाइप में एक जो प्लांट्स होता है ये वन से टू मीटर लंबा होता है, ठीक है ना। अब उसके बाद कल्टीवेशन ऑफ जो कॉटन है कि in India growing period for a cotton in a form of March, किसकी कहाँ से मिलता है बच्चों ये बेसिकली जो उसका टाइम पीरियड होता है ग्रोइंग करने का, March spring to the November winter में, ठीक है ना। कि cotton seeds are planted in early springs, early springs के अंदर इसको लगाया जाता है। Cotton plant grow steadily, steadily का मतलब क्या है, धीरे धीरे। The fruits of the cotton plant is called, उसको क्या बोलते हैं, कॉटन बाउल्स बोलते हैं बच्चों, ठीक है ना। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ बेसिकली डायग्राम के अंदर कि cotton bolls grow a slowly and small seeds, उसमें क्या होते हैं बच्चों, बाउल्स के अंदर ही स्मॉल छोटे छोटे सीड्स होते हैं एंड कॉटन fibre डेवलप होंगे। A fully mature cotton bolls is the same size as that of a lemon, किसकी जैसा होता है ये, लेमन साइज के जैसा। It is a brown in colour, ये किस कलर में होगा बच्चों, ब्राउन इन कलर में। तो सबसे पहले देखिए ये आपके कॉटन के प्लांट है जो एक टहनी के रूप में बढ़ते चले जाते हैं, वन से टू मीटर लॉन्ग होते हैं। सेकेंड पॉइंट, क्रैक एक कॉटन बॉल, ये कॉटन बॉल हो गया बच्चों आपका। जब ये क्रैक होता है तो यहाँ से क्या निकलती है, revealing of a white fluffy fibres निकलती है, ठीक है। And third point, hand picking के माध्यम से कॉटन बॉल को यूज़ किया जा सकता है या फिर मशीन के माध्यम से कॉटन बॉल को भी प्रिपेयर कर लिया जाता है, कल्टीवेट कर लिया जाता है उसको। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट बच्चों ये। अब आगे चलते हैं बच्चों, फोर्थ पॉइंट। अब फोर्थ पॉइंट में क्या है कि आफ्टर मैचुरेशन, मैचुरेशन के बाद, मैचुरेशन का मतलब जब उसको हमने क्या कर लिया, कल्टीवेट कर लिया, the cotton bolls burst open, वो क्या हो जाता है बच्चों, बर्स्ट मतलब फूट जाता है। And seeds covered with a cotton fibre can be seen, जब आपने देखा अभी, ठीक है। And fifth point, the heat of the sun dries these fibre turning them fluffy and a white as snow. किसकी तरह से होते हैं बच्चों, वहाँ पर वाइट स्नो की तरह होते हैं, वहाँ पर वाइट होती है जिसको कॉटन कहा जाता है। क्यों during this time the cotton basically जो कॉटन फील्ड्स होते हैं look like is a field cover with a snow, किस तरह दिखाई देते हैं, जैसे कि वहाँ पर बच्चों उस फील्ड के अंदर सारी स्नो पड़ी हुई है, इस टाइप से दिखाई देते हैं। And six point, now it is the time of harvesting, जब हम इसकी कटाई करते हैं कि cotton crop is mostly hand picking के माध्यम से, जियो यदि बिग फील्ड्स होते हैं तो मशीन के माध्यम से उसकी पिकिंग की जाती है बच्चों, उसको काट लिया जाता है। अब उसके बाद बात करेंगे यूज ऑफ कॉटन कि यूज़ कहाँ किया जाता है कॉटन का, कि cotton fibre are use for manufacturing cloth, कहाँ पर बच्चों, क्लॉथ्स को बनाने के लिए, लिनन्स को बनाने के लिए। फॉर एग्जांपल जैसे सॉक्स हो गई, टी शर्ट हो गई, बेड शीट्स हो गई, इसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। And are generally made from is a cotton, कि cotton cloth are comfortable in hot, ये कहाँ पर कंफर्टेबल होते हैं बच्चों, हॉट के सीजन के अंदर, जैसे समर सीजन में कॉटन क्लॉथ चलते हैं। And humid condition, humid condition के अंदर क्योंकि ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं किसको बच्चों, स्वेट्स को, कि because they are soft to touch and absorb a sweat and let the air in it, ताकि इनके अंदर ये स्वेट कर ले और इनके अंदर से एयर पास होती रहे।
कि the sweat absorb by a cotton cloth evaporate more quickly, मतलब ये एब्जॉर्ब करने के बाद इवेपोरेट ठंडे हो जाते हैं क्विकली, जल्दी ही। क्यों, किसकी वजह से? क्योंकि एयर को क्या होती है बच्चों, इनके अंदर ब्रीथ हो जाती है, मतलब एयर ले लेते हैं ये। It is the result of a cooling down of the body, और हमारी बॉडी को क्या रखते हैं बच्चों, ये ठंडा रखते हैं। एंड द सेकेंड पॉइंट कि cotton is a blended with other fibres to make a mix fibre, तो उसकी क्या बनती है बच्चों, टेरिकोट बनती है, अभी मैंने आपको बताया था। एंड थर्ड पॉइंट कि cotton is use to absorb a blood, किसको एब्जॉर्ब करती है बच्चों ये, ब्लड को, पस को, फ्रॉम ए, जब क्या हो जाता है कोई भी वाउंड्स, मतलब कोई भी आपको जख्म हो जाता है बॉडी के अंदर, चोट लग जाती है, other type of a medical purpose के लिए भी कॉटन्स का यूज़ किया जाता है। बेसिकली आप ये सब जानते ही होंगे। एंड डू यू नो कि the earliest written reference of a cotton is from India, कि cotton has been growing in India for more than 3000 years. कहाँ कब से यूज़ करते आ रहे हैं बच्चों उसको, 3000 ईयर से। कि but cotton was use by Egyptian in earlier 14,000 year ago. जो इजिप्ट है बच्चों वहाँ पर इसको पहले 14,000 ईयर से पहले यूज़ करते आ रहे हैं। उसके बाद देखो बच्चों यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ गए, तो मल्टीपल भी साथ साथ करते रहेंगे कि which of the following is not a natural fibre, कि कौन सा नेचुरल fibre नहीं है यहाँ पर बच्चों। देखो सिल्क भी natural fibre है, वूल भी है, जूट भी है, तो कौन सा हो गया, टेरेलिन। तो किस पे टिक लगाओगे, सी पे। कि which type of a soil is good for growing of a cotton, कौन सी है बच्चों, ब्लैक सॉइल। तो यहाँ पर किस पे निशानी लगा लोगे आप, सी पॉइंट पर। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट ये भी। अब आगे चलते हैं बच्चों, from, from fibre to fabric. तो क्या क्या प्रोसीजर है इसके लिए बेसिकली। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गिनिंग की। गिनिंग क्या होता है? गिनिंग एक प्रोसेस है बच्चों बेसिकली जो सेपरेटिंग करता है कॉटन fibre को फ्रॉम दी सीड्स के माध्यम से, उसको आप गिनिंग कहोगे। मतलब कॉटन सीड जो होता है बेसिकली उसको कॉटन सीड के अंदर आपका सीड भी होगा और कॉटन भी होगा, उसको सेपरेट करेगा। उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, गिनिंग कह देंगे। कि it was a traditionally done by hand, इसको हम हैंड के माध्यम से यूज़ करते हैं। स्टील कॉम्स होती है इसके लिए। कि दिस टाइप दिस डेज, आज के समय में क्या है बच्चों, मशीन आ चुकी है जिसको हम क्या बोलते हैं, रोलर गिन बोलते हैं, is called is a ginning. तो ये गिनिंग है बेसिकली, ये मशीन देख सकते हैं आप, रोलर गिन, ठीक है ना। तो मतलब कॉटन को सेपरेट करना किसके माध्यम से, कॉटन सीड्स के, उस प्रोसेस को क्या बोलोगे आप, गिनिंग बोल दोगे। सेकंड है हमारे पास स्पिनिंग क्या होता है कि it is the process of changing fibre into yarn. किस में चेंज कर रहे हैं बच्चों उसको, यार्न के रूप में। यार्न का मतलब क्या है कि एक उसका गोला बना देना, उसको स्पिन कर देना, ठीक है, घुमा फिरा के। कि spinning draw out of a short fibre from a cotton, ठीक है ना, wool and twist them together into a long continuous thread called is a yarn. तो उसको आप क्या बोलोगे, यार्न कह दोगे, ठीक है। अब इस केस में देखो यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हो ऑलरेडी, तो यहाँ पर मैंने क्या बोल दिया, स्पिनिंग है मशीन के माध्यम से गोले बना दिए गए इसके, या टकली बना दी गई यहाँ पर, ठीक है ना, उसको आप क्या बोलोगे, स्पिनिंग कह दोगे। कि हैंडल हैंड स्पिंडल और ए टकली और चरखा are a two hand operated device use for spinning. तो इसके लिए यूज़ किए जाते हैं, कौन कौन यूज़ किए जाते हैं बच्चों? हैंड स्पिंडल्स या टकली कहते हैं और या फिर चरखा। Are a two handed operated device using for spinning, इसके लिए यूज़ करते हैं। In this rural areas, rural मतलब बेटा कौन से होते हैं? जो ग्रामीण इलाके होते हैं। पीपल यूज़ ए चरखा, क्या यूज़ करते हैं? चरखा यूज़ करते हैं। जो हमारे राष्ट्रपिता मोहनदास करमचंद गांधी जी थे वो भी चरखा यूज़ किया करते थे ऑलरेडी। कि for making a thread and किसके लिए बच्चों? थ्रेड बनाने के लिए या फिर यान को बनाने के लिए, ठीक है ना। कि स्पिनिंग इज ए यान मतलब क्या है, उसको थ्रेड धागे बनाना, यान का मतलब होता है धागे बनाना। कि large scale is done by spinning machine, तो लार्ज स्केल के लिए किसका यूज़ करोगे बच्चों? मशीन्स का यूज़ करोगे। उसके बाद इसमें एक्टिविटीज़ है एक ऑलरेडी, तो एक्टिविटीज़ भी देखिए कि to make a yarn from a cotton, तो कैसे यूज़ करोगे? उसके लिए क्या चाहिए आपको? कॉटन चाहिए। Method, hold some cotton in one hand, आपने एक कॉटन के अंदर हैंड में ले लिया, and pinch some cotton between the thumb and fore finger. Fore finger कौन सी होती है बच्चों? आपकी जो बेसिकली फर्स्ट फिंगर होती है उसके साथ, ठीक है ना, उसको फोर फिंगर कहते हैं। आप उस फिंगर के साथ आप उसको होल्ड कर लोगे, किसके साथ? थंब के साथ, और जैसे ही उसको आप घुमाओगे थोड़ा थोड़ा हाथों के साथ ही, तो जेंटली स्टार्ट क्या हो जाएगी? Pulling out of a cotton, जैसे कि इस डायग्राम में आपको दिख रहा है। While continuously twisting the fibre, तो यहाँ पर ये धागे बनने आपके स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है ना। ये हाथ के माध्यम से, हैंड के माध्यम से किया जाता है। यहाँ पर इस हैंड में आपने किसको पिक किया हुआ है? कॉटन को पिक किया हुआ है। अब इसकी ऑब्जर्वेशन देखिए कि the fibre from the cottons are drawn at the same time twisted to forms cotton yarn. तो उस केस में जितना ट्विस्ट करोगे तो बच्चों आपकी कॉटन यार्न्स बनते चले जाएँगे। This process is called is spinning. इस प्रोसेस को आप क्या कहोगे? स्पिनिंग। कि spinning increase the strength of the fibre, क्या करता है बच्चों? ये स्ट्रेंथ बढ़ा देता है किसकी? fibre की, ठीक है ना। कि we do regularly prepare a wick for the earthen lamp, दिया के लिए यूज़ करते हैं बेसिकली, जो घर पे दिए होते हैं बच्चों, जो दिवाली के अंदर जलाए जाते हैं, फ्रॉम दी कॉटन्स। अब उस केस में देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया था, महात्मा गांधी जो हमारे थे वो चरखा चलाया करते थे और कॉटन्स क्या बेसिकली यान को बनाते थे, ठीक है। तो ये आप पढ़ सकते हो ऑलरेडी, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस कौन सा है बच्चों हमारे पास? वीविंग क्या होता है? कि it is the process to convert a yarn into cloth, कि जो धागे हैं उनको कन्वर्ट करना किसके रूप में? क्लॉथ्स के रूप में। कि the process arranging the two set of a yarn together to make a fabric, उसकी क्या बनाना बच्चों? fabric बनाना विद the help of, किसकी हेल्प से? हैंड लूम के माध्यम से या पावर लूम के माध्यम से। उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? वेविंग कह देंगे। कि वीवर्स क्या होते हैं? कि weaver weaving on a small scale use of a handlooms, तो यहाँ पर एक स्मॉल स्केल के रूप में इसको हैंडलूम्स के अंदर यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। कि on a large scale of a cotton fabrics are made by a big machine, तो किसके माध्यम से इसको तैयार करते हैं? बिग मशीन के।
That is run on electricity. वो किसके माध्यम से रन होती है बच्चों? इलेक्ट्रिसिटी के माध्यम से। This machine are called is a power looms. उसको क्या बोलोगे आप? पावर लूम्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वीविंग क्या होती है बच्चों, अरेंज करना, यार्न को किस में चेंज करना, fabric के अंदर, ठीक है ना। अब उस केस में देखिए यहाँ पर आपके पास एक एक्टिविटीज़ है कि to make a weaving pattern from a paper, कि कैसे वेविंग के माध्यम से प्रिपेयर करना है पेपर को, कि three sheets of a stiff paper with a different colour, अलग अलग डिफरेंट अलग कलर के पेपर्स हैं आपके पास, ठीक है। ए स्केल है और a pair of a scissors है। सीजर्स का मतलब क्या होता है बच्चों, जिसको कैंची कहते हैं। कि methods, cut a square piece of a तीस thirty centimetre from each paper. तो हर एक पेपर को आप कितना काटोगे बच्चों, यहाँ पर थर्टी सेंटीमीटर काट लोगे। तो यहाँ पर देख सकते हो आप फिगर के अंदर डिफरेंट कलर के आपने ले लिए। यहाँ पर एक स्केल के माध्यम से कितना कितने काट रहे हो आप, उसको थर्टी सेंटीमीटर के डिस्टेंस से काट रहे हो, ठीक है ना। तो किस प्रकार का डिजाइनिंग आपका प्रिपेयर हो जाएगा वीविंग विद पेपर के साथ, इस प्रकार का, ठीक है ना। तो इस एक्टिविटीज़ को आप अपने घर पे भी देख के कर सकते हो, ठीक है, वीविंग विद ए पेपर के साथ। उसके बाद in some ways the two set of a yarn are woven to make a fabric, कि दो सेट ऑफ पेपर के यार्न के माध्यम से क्या बनती है बच्चों, एक प्रकार की fabric बनती है। The yarn are a much thinner than of a paper strip. जो यार्न होता है बेसिकली वो क्या होता है बच्चों, काफ़ी थिनर होता है किससे, पेपर स्ट्रिप के माध्यम से, ठीक है ना। अब उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस है हमारा बेसिकली नीटिंग क्या होता है। अब नीटिंग के प्रोसेस में देखिए बच्चों, नीटिंग का मतलब होता है किसी प्रकार का कोई भी, मतलब हमारी जैसे जैकेट बनाना या कुछ इस टाइप से नीटिंग कहते हैं। कि you must have seen a lady knitting a sweater a muffler with the help of, किसकी हेल्प से, टू नीटिंग नीडल्स की हेल्प से, ठीक है ना। ये डायग्राम में आपको दिख रही है कि यहाँ पर नीटिंग कर रही है दो, यहाँ पर क्या है नीडल्स हैं। इन नीडल के माध्यम से स्वेटर को बनाना या मफलर को बनाना, इस प्रकार से इसको हम क्या बोलेंगे, नीटिंग बोल देंगे। अब in knitting a single yarn is use, इसमें क्या यूज़ किया जाता है बच्चों, एक सिंगल यार्न यूज़ किया जाता है to make a piece of a fabric, मतलब एक पीस ऑफ fabric से लेके कि knitting can be done by hand, hand के माध्यम से इसको यूज़ करते हैं using a knitting needles. Nowadays most of a knitting is done with the help of a machine. तो आज के समय में किसके हेल्प से करते हैं बच्चों, मशीन के माध्यम से। अब इसमें एक्टिविटीज़ है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये देखिए कि to obtain a fibre from the fabric, तो कैसे यूज़ किया जाता है कि कॉटन fibre लिया और उसके बाद मैग्नीफाइंग गिलास ले लिया। मेथड क्या है बच्चों इसके लिए, take a piece of cotton fabric, look at it, आपने इसको देखना है। Second point, now with the help of a magnifying glass observe this piece. तो आप क्या ऑब्जर्व करोगे, आप इस पीस को ऑब्जर्व करोगे। जैसा कि आपने क्या लिया यहाँ पर, ये आपकी fabric है, तो इसको आप मैग्नीफाइंग ग्लास के माध्यम से देख रहे हैं तो यहाँ पर आपको लार्ज दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपकी ये धागों के साथ, ये देखो धागे दिखाई दे रहे हैं ना, आप इसको क्या करोगे, आप धागे देख सकते हो। सेकेंड मेथड के अंदर आप क्या देख सकते हो, pulling the thread from the fabric. तो थ्रेड को जैसे निकालोगे तो उसमें क्या है, थ्रेड ऐसे भी होंगे बच्चों, थ्रेड ऐसे भी होंगे, तो दोनों टाइप से यहाँ पर आपके थ्रेड दिखाई देंगे।
अब जब आप प्रेसिंग करते हो इन धागों को तो स्ट्रेचिंग करोगे तो क्या होंगे, यहाँ पर देखो pressing the yarn at one end and stretching the other end, तो एक एक दूसरे को खींचोगे, खींचने से क्या होगा, वहाँ फ्लेक्सिबल आपको फील होता दिखाई देंगे। उसके बाद yarn split into a thin strand is called is a fibres, उसको क्या बोल दोगे आप, बेसिकली फाइबर्स बोल दोगे, ठीक है ना। तो ये ऑब्जर्वेशन आपने करके देखनी है बच्चों, बेसिकली आप अपने घर पे भी यूज़ कर सकते हो। ऑब्जर्वेशन क्या है कि cotton cloth look like as a continuous piece, एक कॉटन कॉन्टिन्यूस पीस है कि when you observe with a magnifying glass, जब आप मैग्नीफाइंग ग्लास के माध्यम से देखोगे you find that is not a continuous piece, आपको एक कॉन्टीन्यूस पीस नहीं दिखाई देगा, ठीक है ना। अब इस केस में क्या होता है कि बेसिकली कंक्लूजन क्या निकलता है कि कॉटन प्लांट को सबसे पहले क्या किया जाता है बच्चों, गिनिंग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद कॉटन फाइबर्स बनते हैं, फिर स्पिनिंग किया जाता है, फिर कॉटन यार्न्स बनाए जाते हैं, फिर क्या बनता है वीविंग, ठीक है, उसको सेपरेट किया जाता है तो कॉटन fabric आपकी तैयार हो जाती है। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट ये। उसके बाद बात करेंगे what do mean by jute क्या होती है। अब जूट के केस में देखिए ध्यान से सबसे पहले कि jute is a long soft and shiny fibre obtained from is a stem of a jute plant, ठीक है। जूट प्लांट कौन सा है बच्चों, वो पैटसन, पटसन बोलते हैं इसको, या फिर पैट इन ए हिंदी, और पैट बोल दिया जाता है किसके अंदर, हिंदी के अंदर, ठीक है ना, उसको जूट प्लांट्स कहा जाता है। It is called is a golden fibre, इसको गोल्डन fibre भी कहते हैं कि जूट इज ए बायोडिग्रेडेबल, इसको द्वारा यूटिलाइज कर सकते हैं, ड्यूरेबल होता है बच्चों, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। इन ओवर कंट्री, हमारे कंट्री के अंदर जूट इज कल्टीवेटेड, कहाँ पर कल्टीवेट किया जाता है इसको बच्चों, वेस्ट बंगाल के अंदर, ठीक है। India is the large producer of a jute, तो वेस्ट बंगाल के अंदर सबसे ज़्यादा क्या होता है, जूट होता है। Assam, Bihar in also a low laying area around in the river of Ganga and river of a Brahmaputra. It needs a well drained fertilize soil like is a alluvial soil, इसको हम क्या बोलते हैं, अलुवाइल सॉइल। तो यहाँ पर भी क्या होता है, ये जूट बेसिकली प्रिपेयर किया जाता है कि जूट कल्टीवेशन नीड, जूट के लिए क्या चाहिए बच्चों, हीट हॉट चाहिए, ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए, हाई रेनफॉल चाहिए during the growing of periods के लिए। तो India is the largest producer of a jute product in the world, followed by Bangladesh, ठीक है, about 85% of a world jute cultivation is concentrated in a, कहाँ पर कंसनट्रेटेड होता है बच्चों ये, सुंदरबन डेल्टा जो है बेसिकली इन इंडिया के अंदर, वो वेस्ट बंगाल में है एंड बांग्लादेश के अंदर। अब देखो कल्टीवेशन ऑफ जूट कैसे कल्टीवेट किया जाता है इसको, कि the seeds are sown in March, March के अंदर सीड्स को डाल देते हैं किसके अंदर, मिट्टी के अंदर, मार्च और अप्रैल में। It is a rainy season crops, ये क्या होता है, रेनी सीजन क्रॉप्स होती है कि jute plant is grow six to twelve feet in height, मतलब ये छः से बारह फीट लंबा होता है हाइट के अंदर। It bear a yellow flowers, इस पे येलो फ्लावर्स आते हैं। The plant are cut during the flowering stage, जो प्लांट है बेसिकली वो काट दिए जाते हैं बच्चों फ्लावरिंग स्टेज के रूप में, जब फ्लावर उसके ऊपर आ जाते हैं।
This is because good quality of jute obtain from the young stem. जो गुड क्वालिटी का मिलता है वो कहाँ से मिलता है? यंग स्टेम से, ठीक है। The old stem became is a very hard and it is difficult to remove the fibre from it. जो बेसिकली क्या होता है, जो ओल्ड हो जाता है प्लांट्स, उससे जो जूट निकालना काफ़ी हार्ड हो जाता है, ठीक है। And third point, after harvesting the stacks, stack का मतलब क्या होता है बच्चों, जो बेसिकली एक गच्छा होता है, ठीक है ना। Stack of the plants are tied with a bundle, उसको आप अच्छी तरह से बांध देते हैं एक बंडल के रूप में। Left in the stagnant water, उसको पानी के अंदर 20-30 दिन के लिए डाल दिया जाता है किसी भी पॉन्ड्स के अंदर। कि bacteria grow in the stagnant water and sticky matter that hold in the fibre in the inner part of the stems is eaten away by the bacteria. जो इसका इनर पार्ट है स्टैग्नेंट का, तो वो क्या करेगा, उसको खा लेगा। उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रिटिंग प्रोसेस कहते हैं, रिटिंग प्रोसेस। कि when the stem root the fibre are separated by hand, तो किसके माध्यम से उसको सेपरेट कर लेते हैं बच्चों, हैंड्स के माध्यम से। कि the fibre so obtained as dried in the sun and tied into the small bundles, the bundles are sent to the mills. और ये बंडल कहाँ पर भेज दिए जाते हैं बच्चों, मिल्स के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो breaking the jute plant and is stripping the fibre, उसको अलग करना, ठीक है ना। अब उस केस में नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारे पास कि they are the spun and woven into the textile at the mills. तो बेसिकली इसको आगे कहाँ यूज़ करते हैं बच्चों, स्पन्स के लिए, वोवन इनटू द टेक्सटाइल और मिल्स के अंदर इसको यूज़ किया जाता है। अब यूज़ ऑफ जूट क्या है, जूट का कहाँ यूज़ करते हैं बेसिकली, तो ये चीज़ देखिए कि jute is the one of the most important fibre after cotton. Cotton के बाद ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। It is use for making a gunning bags. कहाँ क्या बनते हैं इसके बच्चों, गनिंग बैग्स बनते हैं, गनी जो बैग्स होते हैं, और सेक्स बनाए जाते हैं, सैक बनते हैं। देखो यहाँ पर, यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, बास्केट इसकी तैयार की जाती है, जूट बैग इसके बनते हैं बच्चों, ठीक है। High quality jute is woven into the curtains, carpets बनते हैं, चेयर कवरिंग बनते हैं और packing for is a linoleum बनते हैं बच्चों, ठीक है ना। उसके बाद थर्ड पॉइंट कि शॉपिंग बैग्स, टेबल मैट्स और जूट बास्केट्स और jewellery etcetera is made of a jutes, ये सब जूट्स के बनाए जाते हैं। And jute bag also is a extensively use for picking is a cereals like is a wheat, jowar, maize etcetera, वो सब पिक कर लिए जाते हैं इसके माध्यम से। क्लियर हो गया बच्चों ये। अब ये एक्टिविटी आपके लिए ड्रॉप कर रहा हूँ, इसको आपने अच्छे तरीके से करना है। उसके बाद नेक्स्ट एक्टिविटी है, ये मैं करा देता हूँ कि note to perform this activity with the help of your teacher is and other adults. कि to observe the effect of a burning of other different cloth material. Burn करोगे बच्चों क्लॉथ मटेरियल को तो क्या होगा कि उसके लिए क्या चाहिए आपको, Candles, a pair of tongs चाहिए एंड सम क्लॉथ पीसेस चाहिए। तो collect of a some piece of a cotton, wool, silk और आपने डिफरेंट टाइप के आपके यहाँ पर क्लॉथ्स लिए तो उनको आपने बर्न करना है। तो बर्न करने से देखते हैं यहाँ पर किसके माध्यम से बर्निंग जो हमारी बेसिकली कैंडल्स होती है कि cut some strip from the pieces, hold each of the pieces cloth with the pair of tongs. तो इसको आपने पेयर ऑफ टंग के साथ होल्ड कर रखा है, ठीक है। Burning the candle, observe the parameter and following table the difference between by and where them. तो किस प्रकार की स्मेल आएगी, तो कौन से क्लॉथ्स में से, तो आपने डिफरेंट टाइप के क्लॉथ्स ले लेने हैं बच्चों, घर पे भी आप यूज़ करके देख सकते हो बेसिकली इसका, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास सम अदर यूजफुल fibre कौन से हैं बच्चों। वूल, वूल की बात करेंगे हम कि wool is obtain from the fleece of sheep. जो ये सीप है हमारी बच्चों, तो इसकी जो बॉडी के ऊपर हेयर होते हैं वहाँ से इसको हम क्या बोलते हैं, वूल बोलते हैं। अब removing the fleece from the sheep is called is a shearing, तो उसको हम क्या बोलेंगे, शेयरिंग बोल देंगे कि after shearing the wool is clean, उसको क्या करेंगे बच्चों, क्लीन कर देंगे, अच्छी तरह से वॉशअप कर देंगे। उसके बाद then combed by the machine, और उसको अलग अलग कर दिया जाएगा, कंघी कर दी जाएगी मशीन के माध्यम से कि thereafter the wool is spun, उसको क्या करेंगे, स्पन कर देंगे, मतलब उसका एक, एक क्या बोलते हैं उसको, एक अच्छा सा वो बना देंगे बेटा, ठीक है ना, एक गोला बना देंगे। Into the fibre that are then knitted in the woollen cloth either by hand और मशीन, तो उसके माध्यम से क्या बनेंगे, आपके क्लोथ्स बन के तैयार हो जाएँगे। नेक्स्ट है हमारे पास सिल्क। सिल्क क्या होती है बच्चों, ये किसके माध्यम से तैयार होती है, कोकून के माध्यम से। Silk was the first develop in a China, तो ये किसमें डेवलप हुई थी बच्चों, चाइना के अंदर। कि इट इज़ ऑब्टेन्ड, जो ये ऑब्टेन्ड हुई बच्चों basically from the cocoon of the silk worm, मतलब कोकून जो होते हैं बेसिकली वो सिल्क वॉर्म के माध्यम से इसको तैयार करते हैं। कि each silk worm spin a thread up to 800 metre long make of a cocoon. तो किसकी बनी होती है बच्चों ये सिल्क जो वॉर्म्स होती है स्पिन करती है थ्रेड अप टू कितना, 800 metre long make as a cocoon. एक कोकून को जब बॉइल्ड करते हैं इन वाटर के अंदर, किल दी वॉर्म्स, उसके अंदर से सारे वो किल हो जाते हैं। It is then unwound to get a silk fibre, तो वहाँ से आपको अनवाउंडेड गेट सिल्क मिलती है। The rearing of a silk for a production of a silk is called is a sericulture. तो ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, सेरिकल्चर कि रेयरिंग ऑफ ए, रेयरिंग का मतलब क्या है, उसका देख रखाव करना सिल्क वॉर्म का प्रोडक्शन के लिए, उस सिल्क को आप क्या बोलते हो, सेरिकल्चर। अब यहाँ पर आपके एमसीक्यू क्वेश्चन है कि the process of a separating a cotton fibre from their seeds is called as a, उसको आप क्या बोलोगे बच्चों। देखो सेपरेटिंग ऑफ ए कॉटन, जो कॉटन को सेपरेट करना, स्पिनिंग नहीं बोल सकते, वीविंग नहीं बोल सकते और उसको वेयरिंग नहीं बोल सकते, तो क्या बोलोगे, ginning. The process is changing the fibre into yarn is called is, उसको आप क्या बोलोगे कि fibre से चेंज करना, किसके अंदर चेंज करना बच्चों, यार्न के रूप में, तो क्या बोलोगे, स्पिनिंग बोल दोगे, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास हिस्ट्री ऑफ क्लॉथ मटेरियल, कि क्लॉथिंग मटेरियल की क्या हिस्ट्री थी बच्चों।
कि the early humans did not know much about a cloth, वो क्लोथ्स के बारे में नहीं जानते थे जो आदि जो स्टार्टिंग में जो लोग आए थे। They use a bark of trees, वो क्या यूज़ करते थे बच्चों, बार्क ऑफ ट्रीज, जो ट्रीज़ की छाल थी वो बेसिकली अपनी बॉडी को ढकने के लिए यूज़ की जाती थी। And large leaves to cover them himself, और बड़े बड़े जो लीव्स थे वो बेसिकली अपनी बॉडी को कवर करने के लिए यूज़ किए जाते थे। कि later they start using a animal skin, तो कुछ क्या हुई, एनिमल की स्किन यूज़ करने लगे लेटर ऑन। कि they wore animal skins and wrapped fur around their bodies to keep themselves warm, ताकि उनकी बॉडी क्या रह सके बच्चों, गर्म रह सके, ठीक है ना, ड्यूरिंग द विंटर सीजन्स के अंदर। कि उस केस में क्या हुआ कि when a people begin to settle in the agriculture communities, जब वो सेटल होने लगे किसके रूप में, एक एग्रीकल्चर कम्युनिटीज़ के रूप में, they learn to a weave twigs and grass into the mats and a basket. Later human develop, human ने क्या डेवलप किया बच्चों, एक टेक्निक डेवलप की फॉर स्पिनिंग के लिए और वीविंग ऑफ क्लोथ्स के लिए from the fluffy substance of the cotton plants, किसके माध्यम से, कॉटन प्लांट्स के माध्यम से। अब the clothing was invented thousand of years ago in ancient Egypt. Egypt के अंदर बच्चों कॉटन आर एंड फ्लैक्स जो प्लांट थे basically were cultivated near in the rivers. तो सबसे पहले डिस्कवरी कहाँ से स्टार्ट हुई, इजिप्ट से, ठीक है ना। कि रिवर नील, जो रिवर थी वहाँ की नील, कि use to making a fabric, वहाँ से fabric को बनना स्टार्ट किया गया। In India's use a cotton separated around 3000 B C E. In China silk worm, China ने किसको डिस्कवर किया था बच्चों, सिल्क वॉर्म सबसे पहले यहीं पर डेमोस्ट्रेट हुआ था बेसिकली, ठीक है, किसके लिए, produce of a silk fibres के लिए। And the domestication of a silkworm in China started around is a 3000 BCE. The fiber were then spun into the threads, और उसको fibre को किसमें स्पन कर दिया, थ्रेड, धागों के रूप में। That were woven to make a silk cloth, ताकि उसके सिल्क क्लॉथ बना सके। Earlier stitching was not known, तो स्टिचिंग का भी नहीं पता था पहले, स्टिच क्या होती है बेसिकली सिलाई करना। कि woman use to wear a saris and man use were a dhotis, तो वो क्या यूज़ करते थे, साड़ी एंड धोतीज। कि the clothes were not stitched and they were just wrapped around the body, अपनी बॉडी के आसपास उसको लपेट लेते थे। Even today sari and dhoti, आज के समय में साड़ी और धोती एंड उसको लुंगी भी कहा जाता है, यूज़ अनस्टिचेज क्लोथ, ये सारे अनस्टिचेज क्लोथ हैं। कि with the invention of a swinging needles, मतलब जो नीडल को स्विंग करती है, कि people started stitch a fabric make a cloth, तो उसके माध्यम से क्लोथ्स को बनाया जाता है। कि today various stitches cloth such as a jeans हो गई, सूट्स हो गए, शर्ट्स हो गई बच्चों, आपके trousers and very popular things हैं ये सब, ठीक है ना। अब उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके ये सारे बच्चों बेसिकली एक्सरसाइज क्वेश्चन है, तो इनको आपने टिक कर लेना है। क्वेश्चन वाइज देख लीजिए सारे, ये वन बाय वन टिक कर लीजिए। मैंने सारे फिलिंग द ब्लैंक्स भी किए हुए हैं, तो फिलिंग द ब्लैंक्स भी आप टिक कर लीजिए जो आपके फिलिंग द ब्लैंक्स हैं। उसके बाद मैंने जो भी आपके ये हैं फिलिंग द ब्लैंक्स, ये भी आप टिक कर लीजिए। जो क्वेश्चन है बच्चों आपने फाइंड आउट करने हैं। यदि आपकी कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे पर्सनली आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर फॉलो करके मुझे पूछ सकते हैं। Thanks for watching, bye.